औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Lecture number second, first year, chapter number first, scientific notation. Scientific notation आपके पास जो है, अगर आप किसी नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लें, अगर आप किसी नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में रख लें, एम, अ, लिख लें M multiply by ten to power plus minus N, तो इसको हम scientific notation कहते हैं। scientific notation में एक बात सिर्फ याद रखें कि डेसिमल पॉइंट से, डेसिमल पॉइंट, ये देखिए डेसिमल पॉइंट है, डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट साइड पे आपके पास एक नॉन जीरो डिजिट होना चाहिए, one non zero digit at the left side of decimal point, ये जरूरी है। अगर डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट साइड पे जीरो हो फिर ये scientific notation नहीं होगा। अगर डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट साइड पे दो डिजिट्स हो फिर भी आपके पास ये scientific notation नहीं होगा। ठीक है, ये बात याद रखिए। तो scientific notation में सिर्फ ये एक बात है कि डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट साइड पे एक नॉन जीरो डिजिट होना चाहिए, ये इसके लिए रूल है। लार्ज नंबर को या स्मॉल नंबर को आप इन पावर ऑफ टेन फॉर्म में लिख ले, इसको हम scientific notation कहते हैं। ठीक है, अच्छा, प्रीफिक्सेस आपके पास क्या है? प्रीफिक्सेस याद रखिए, कुछ स्पेसिफिक पावर ऑफ टेन को, some specific power of ten को स्पेसिफिक नेम्स दिए गए हैं और उसको बेसिकली कहा जाता है प्रीफिक्सेस। इसको हम क्या कहते हैं? प्रीफिक्सेस हम इसको कहते हैं। ठीक है, आप देखिए सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटी, मिली आपके पास जो है, माइक्रो आपके पास जो है, kilo etcetera, these are prefixes. Centi आपको पता है ten to power minus one, ठीक है, centi ten to power minus two, milli ten to power minus three, micro ten to power minus six, kilo ten to power three. तो याद रखिए कुछ स्पेसिफिक पावर ऑफ टेन को स्पेसिफिक नाम दिए गए हैं जिसको हम क्या कहते हैं? प्रीफिक्सेस कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? प्रीफिक्सेस कहते हैं। अब इसमें कोई साइंस नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है कि मैं आपको बताऊं, ठीक है, इसको आपने याद करना होगा। ठीक है, तो some specific name is given to some specific power of ten, उसको बेसिकली हम कहते हैं प्रीफिक्सेस, इसको हम प्रीफिक्सेस कहते हैं। अच्छा, अब अगर आप बुक में देखें तो कन्वेंशनल रूल्स है फॉर यूनिट्स। अब देखिए यूनिट्स आप लोग इस्तेमाल करते हैं तो यूनिट्स को लिखने के लिए कुछ रूल्स जो है वो बनाए गए हैं, ठीक है, और वो रूल्स आपके पास क्या है, आप बुक में देखें, मैं यहां पर लिख लेता हूं कन्वेंशनल रूल्स।
फॉर यूनिट्स, ठीक है, यूनिट्स के लिए कन्वेंशनल रूल्स है। फर्स्ट आपके पास जो है, अगर आप पूरा नाम लिखना चाहते हैं, अगर आप पूरा नाम लिखना चाहते हैं, ठीक है, फॉर किसी यूनिट का पूरा नाम आप लिखना चाहते हैं, न्यूटन, केल्विन, ठीक है, मीटर, तो देखिए जो स्टार्टिंग लेटर है it must be a small letter. अगर आप किसी यूनिट का पूरा नाम लिखना चाहते हैं तो स्टार्टिंग जो अल्फाबेट होगा ये स्मॉल लेटर का होना चाहिए। अगर किसी ने इस तरह लिख लिया न्यूटन तो ये आपके पास गलत होगा। अगर किसी ने इस तरह लिख लिया केल्विन, ये आपके पास क्या होगा, गलत होगा। तो अगर आप किसी फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट का पूरा नाम लिखना चाहते हैं तो स्टार्टिंग लेटर जो होगा वो स्मॉल लेटर होना चाहिए, ठीक है, इवन अगर यूनिट्स किसी साइंटिस्ट के नाम के बेस पे हो या ना हो, ठीक है। तो ये आपके पास फर्स्ट रूल है। अगर कुछ यूनिट्स आप लोगों ने देखा होगा, न्यूटन, केल्विन, कूलम, फेराड, पास्कल वगैरह, ये साइंटिस्ट के नाम है, ठीक है, ये साइंटिस्ट के नाम है, ठीक है। तो अगर कोई यूनिट किसी साइंटिस्ट का नाम हो और उसका आप सिंबल जो है, ये सेकंड रूल आपके पास सिंबल के लिए है, फर्स्ट रूल आपके पास फुल नेम के लिए है। अगर आप सिंबल, ठीक है, लेकिन सिंबल उन यूनिट्स का जो किसी साइंटिस्ट का नाम हो, तो आप स्टार्टिंग लेटर को कैपिटल लिख लें, this is correct. Kelvin scientist का नाम है, दिस इज करेक्ट। लेकिन अगर कोई यूनिट किसी साइंटिस्ट का नाम नहीं है तो फिर आप इसको स्मॉल से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो सेकंड रूल आपके पास ये है कि उन फिजिकल क्वांटिटीज के यूनिट्स जो किसी साइंटिस्ट का नाम हो, अगर उसका आप सिंबल लिखना चाहते हैं तो स्टार्टिंग लेटर को कैपिटल में लिख लें, ये आपके पास सेकंड। अगर न्यूटन को किसी ने इस तरह लिख लिया, न्यूटन को स्मॉल एन से, गलत होगा। केल्विन को आपने इस तरह लिख लिया, ये गलत होगा, ठीक है, ये याद रखिए। थर्ड आपके पास जो है, थर्ड, अगर आप प्रीफिक्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं, अगर आप प्रीफिक्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैं लिख लूंगा no space between prefix and base unit. Base unit और प्रीफिक्स के दरमियान कोई स्पेस आपके पास नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं लिख लूं मिलीमीटर, अगर मैं लिख लूं किलोमीटर, ये ठीक है। अगर मैं लिख लूं माइक्रोमीटर, तो याद रखिए जब आप प्रीफिक्स को इस्तेमाल करेंगे तो प्रीफिक्स और बेस यूनिट के दरमियान कोई स्पेस आपने नहीं रखना होगा, ठीक है। अगर मैं इस तरह लिख लूं, ठीक है, ये अब ये मिलीमीटर नहीं होगा, ये मिली, ये मीटर मीटर है, ये मीटर मीटर है, ये मिलीमीटर नहीं है, ठीक है। तो अगर आप प्रीफिक्स इस्तेमाल करना चाहते तो प्रीफिक्स और बेस यूनिट के दरमियान कोई स्पेस नहीं होगा, ठीक है। फोर्थ आपके पास जो है, फोर्थ आपके पास जो है no more than, no more than one prefix used, no more than one prefix used in single measured value. Single measured value में अगर आपके पास जो है प्रीफिक्स आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो एक से ज़्यादा प्रीफिक्स को आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप अगर देखें, अगर मैं लिख लो three multiply by ten to the power minus three centimetre, तो ये ठीक है, आपने एक प्रीफिक्स इस्तेमाल किया, ये ठीक है। लेकिन अगर कोई इस तरह लिख ले कि यार ये भी तो मिली है, और कोई इस तरह लिख ले थ्री मिली सेंटीमीटर, तो ये आपके पास गलत होगा। तो याद रखिए, आप डेटा में सिर्फ एक प्रीफिक्स इस्तेमाल कर सकते हैं, आप एक से ज़्यादा प्रीफिक्स इस्तेमाल नहीं कर सकते। या no compound prefixes are possible, compound means more than one prefix, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं फिफ्थ रूल को लूँ तो must be space, must be space between two or more units. अगर एक फिजिकल क्वांटिटी है और वो दो या दो से ज़्यादा यूनिट्स से उस फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट बना हुआ है, तो फिर उसके दरमियान आपने प्रीफिक्स जो है वो, सॉरी, स्पेस जो है वो आपने लगाना होगा। अब देखिए, जॉल सेकंड जो कि एंगुलर मोमेंटम का यूनिट है, तो जॉल एनर्जी का है, सेकंड टाइम का, देखिए मैंने स्पेस पुट कर ली है। अगर कोई इस तरह लिख ले कि जॉल सेकंड, तो ये गलत होगा, ठीक है। न्यूटन मीटर टार्क का यूनिट है, तो न्यूटन और मीटर दो यूनिट्स इसके दरमियान स्पेस, अगर किसी ने इस तरह लिख लिया तो ये गलत होगा। तो दो या दो से ज्यादा यूनिट्स अगर किसी फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट में हो, ठीक है, सो उसके दरमियान आपने स्पेस रखना होगा, ठीक है, उसके दरमियान आपने स्पेस रखना होगा। प्रीफिक्स और यूनिट के दरमियान नो स्पेस, लेकिन दो या दो से ज़्यादा यूनिट्स हो तो फिर आपने स्पेस जो है वो रखना होगा, ठीक है। ये सिक्स नंबर रूल आपके पास जो है, ठीक है, ये स्पेस आपके पास बन गया है। अच्छा, अब यहां पर अगर मैं लिख लूं the power on prefix, sorry, the power on base unit, the power on base unit also represent power on prefix. याद रखिए, अगर आपके पास पावर हो, ठीक है, अगर आपके पास पावर हो बेस यूनिट पे, ठीक है, तो वो बेसिकली प्रीफिक्स पे पावर को भी रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, किस तरह, इसका मतलब आपके पास जो है क्या है, तो आप इस चीज को देख लें। अगर मैं लिख लूं कि थ्री किलोमीटर स्क्वायर, तो देखिए पावर सिर्फ बेस यूनिट पे है, पावर सिर्फ बेस यूनिट पे है, लेकिन बेस यूनिट पे जो पावर है वो प्रीफिक्स पे पावर को रिप्रेजेंट करता है। इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ, थ्री किलो स्क्वायर मीटर स्क्वायर, इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ, kilo ten to power three square metre square, ये three multiply by ten to power six metre square. ठीक है, तो मैं इसको इस तरह भी लिख सकता हूं। तो याद रखिए, अगर डेटा में आप बेस यूनिट पे पावर को देख लें तो वो पावर प्रीफिक्स पे भी पावर को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, ये बात याद रखिए। तो थ्री किलोमीटर स्क्वायर नॉर्मली हम इस तरह इसको लिखते हैं, ये इसको रिप्रेजेंट करता है, इसको रिप्रेजेंट करता है, इसको रिप्रेजेंट करता है। और एक बात याद रखिए, अगर आप बेस यूनिट के पावर को, अगर आप बेस यूनिट के पावर को खोल लें और जो रिजल्टेंट टेन पावर आ जाए तो फिर उसका प्रीफिक्स आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब अगर कोई इस तरह लिख ले कि यार ये तो टेन टू पावर सिक्स है, मैं इसको लिख सकता हूं mega metre square, mega metre square, तो ये गलत होगा, मैं इसको इस तरह नहीं लिख सकता। इस तरह आप इसको लिख सकते हैं, इस तरह लिख सकते हैं, इस तरह लिख सकते हैं, ये इस तरह लिख सकते हैं, वो आप नहीं लिख सकते। ठीक है, और इसमें जो लास्ट रूल आपके पास है, लास्ट रूल वो ये है कि all data must be in a standard system. और स्टैंडर्ड सिस्टम कौन सा है? एसआई सिस्टम है। तमाम डेटा आपने सिंगल सिस्टम में रखना होगा और फिर आपने प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। अगर कुछ डेटा एसआई सिस्टम में हो, कुछ डेटा आपके पास जो है वो आ, किसी और सीजीएस सिस्टम में हो और आप प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो रिजल्ट आपका ठीक नहीं आएगा। ठीक है, तो all data must be in a standard system और सिंगल सिस्टम। तो ये आपके पास कन्वेंशनल रूल्स है, बुक में लिखे हुए हैं, वहां से आप देख लें। मैं इसमें एक दो मॉडल एमसीक्यूज जो है वो डिस्कस करना चाहता हूं। किस किस्म के एमसीक्यूज इसमें आ सकते हैं। MCQ, which one is proper unit, which one is proper unit of, let's suppose, Planck's constant. Planck's constant का प्रॉपर यूनिट आपके पास क्या है? ए ऑप्शन आपके पास जो है ये, बी ऑप्शन आपके पास जाउल स्पेस सेकंड, सी आपके पास जो है, ठीक है, वो आपके पास joule second, और डी आपके पास जो है दैट इज जॉल सेकंड। ठीक है, तो प्रॉपर यूनिट प्लैंक्स कांस्टेंट का क्या होगा? अब देखिए जॉल किस चीज का यूनिट है? एनर्जी का, और जॉल नाम है साइंटिस्ट का। और अभी हमने रूल्स में पढ़ा कि अगर साइंटिस्ट का नाम हो तो उसका सिंबल कैपिटल आपने लिखना होगा, तो ये तो नहीं है। जॉल कैपिटल है, सेकंड और स्पेस भी है, this is the correct one. ये क्यों करेक्ट नहीं है? क्योंकि पूरा नाम स्मॉल अल्फाबेट से लिखा जाता है, इसमें तो कैपिटल है, तो ये भी गलत है। ठीक है, और ये देखिए इसमें स्पेस नहीं है, तो ये भी गलत है। तो आपके पास B option is the correct option. तो इस किस्म के एमसीक्यूज आपके पास इन रूल्स में आ सकते हैं कि इस फिजिकल क्वांटिटी का आपके पास जो है प्रॉपर यूनिट क्या होगा। मैं इस तरह भी लिख सकता हूं, MCQ 5 millimetre square can be written as dash. A option आपके पास 5 multiply by ten to power minus three metre square. B option आपके पास जो है आप 25 multiply by ten to power minus six metre square. C option आपके पास जो है 5 multiply by ten to power minus six metre square. ठीक है, आ, बल्कि मैं इसको लिख लेता हूं 25 multiply by ten to power six metre. चलो मैं ये ऑप्शन भी लिख लेता हूं 5 माइक्रोमीटर स्क्वायर, ये आपके पास डी ऑप्शन, और अगर मैं ई ऑप्शन लिख लो बोथ सी एंड डी। ठीक है, बोथ सी एंड डी। तो देखिए 5 millimetre square can be written as dash. तो देखिए अब अगर आप ऑप्शंस को देखें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस प्रीफिक्स को ओपन किया गया है। ठीक है, तो रूल्स के मुताबिक से 5 मिलीमीटर स्क्वायर तो ten to power minus three square metre square. ठीक है, और इसको आप लिख सकते हैं माइनस सिक्स मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ये आपके पास करेक्ट ऑप्शन आ गया है। अब अगर आप में से कुछ स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि ये भी तो माइक्रो है और ये भी, तो बोथ आपके पास करेक्ट हो, तो गलत है। रूल में अभी आपको मैंने बताया कि आप 10 पावर प्रीफिक्स के पावर के रूल को आप पावर को खोल ले तो फिर रिजल्टेंट के जो रिजल्टेंट पावर आ जाते हैं उसका प्रीफिक्स आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। सो ये करेक्ट है। ठीक है, आप में से ज्यादातर स्टूडेंट्स जहन में ये आएगा कि ये और ये, ये तो एक ही चीज है। ठीक है, एक ही चीज है, लेकिन ऊपर डेटा को आप देख लें, ठीक है, उसके मुताबिक से ये करेक्ट ऑप्शन है, रूल के मुताबिक से ये नहीं है। क्यों? क्योंकि रूल में हमने पढ़ा कि बेस यूनिट पे जो पावर है वो प्रीफिक्स पे पावर को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप माइक्रो का स्क्वायर ले तो ये तो ten to power minus twelve को रिप्रेजेंट कर रहा है, ना कि ten to power minus six. ठीक है, तो आपके पास करेक्ट ऑप्शन जो है 5 multiply by ten to the power <clears throat> minus six metre square. तो ये कन्वेंशनल रूल्स में इस किस्म के एमसीक्यूज आपके पास आ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके आइडिया के लिए दो मॉडल एमसीक्यूज मैंने डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। तो ये आपके पास कन्वेंशनल रूल्स है। अच्छा, अब यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं error, ठीक है। अब हम error को डिस्कस कर रहे हैं, तो error आपके पास क्या है? तो आप लोग याद रखें, error आपके पास है, this is always positive because error is a magnitude, ठीक है। error हमेशा पॉजिटिव होता है, क्यों? क्योंकि error मींस मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। Magnitude is always positive and scalar, इसीलिए हम इसका एब्सोल्यूट निकालते हैं, इसलिए हम इसका क्या निकालते हैं? एब्सोल्यूट निकालते हैं, ठीक है। ये बात याद रखें। अच्छा, अब error आपके पास जो है, मैं यहां पर एक सेंटेंस लिख रहा हूं, errors and uncertainties, errors and uncertainties in single measured value, in single measured value will be always added. अगर आप एक फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रहे हैं और उसमें मुख्तलिफ किस्म के एरर्स आ जाए, तो एरर्स और uncertainties हमेशा एड होता है। हम एरर्स और uncertainties को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, मैक्सिमम पॉसिबल error, ठीक है, with respect to pointer position, with respect to pointer position, maximum possible error with respect to pointer position. तो with respect to pointer position maximum possible error आपके पास जो होगा, this is equal to half of least count of a measuring device, half of a least count of a measuring device. अब लीस्ट काउंट आपके पास क्या है, ठीक है, तो लीस्ट काउंट आपके पास जो होता है वो स्मॉलेस्ट मैग्नीट्यूड जिसको हम किसी डिवाइस से मेजर कर सके, उसको हम लीस्ट काउंट कहते हैं, ठीक है। मैं इसको सर्कल कर लेता हूं। लीस्ट काउंट आपके पास क्या है? This is least count, the smallest division, the smallest division on the scale of device, ठीक है। वो स्मॉलेस्ट डिवीजन किसी स्केल पे या वो स्मॉलेस्ट मैग्नीट्यूड जो हम किसी स्केल से या डिवाइस से मेजर कर सके, उसको बेसिकली हम कहते हैं लीस्ट काउंट। तो देखिए maximum possible error with respect to pointer position half of least count. Pointer position क्या है मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है, इसके बाद मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। और अगर मैं लिख लूं मैक्सिमम पॉसिबल error और पॉइंटर पोजीशन की कोई बात मैं ना करूं, ठीक है, वो आपके पास L dot C least count के बराबर होता है। तो देखिए मैक्सिमम पॉसिबल error अगर आप एक डिवाइस इस्तेमाल करें तो वो लीस्ट काउंट जितना होगा, ठीक है, ये बात आप लोग याद रखें। तो maximum possible error equal to the least count of a device और पॉइंटर पोजीशन के मुताबिक से हाफ ऑफ लीस्ट काउंट। तो आप ये देखें, अगर मैं रूलर को ले रहा हूं, ठीक है, this is ruler, one two three four five, one two three four five, ये आपके पास वन सेंटीमीटर, one two three four five इस तरह जाते जाए। अगर मैं रूलर को इस्तेमाल कर रहा हूं, अगर मैं रूलर को इस्तेमाल कर रहा हूं और एक लाइन के, ये आपके पास एक लाइन है और इस लाइन के लेंथ को मैं रूलर से मालूम करना चाहता हूं, ठीक है, तो आप इसके लेंथ को आप लोग देख लें, लेंथ आपके पास होगा, देखिए ये सेकंड डिवीजन है, वन मैं लिखूंगा वन, ठीक है, और पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो देखिए जहां से आप रीडिंग लेते हैं, मैं यहां से रीडिंग लेता हूं, तो जहां से आप रीडिंग लेते हैं ये आपके पास पॉइंटर पोजीशन होता है। जहां से आप रीडिंग लेते हैं वो आपके पास पॉइंटर पोजीशन होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप गाड़ी के स्पीडोमीटर को ले रहे हैं तो गाड़ी के स्पीडोमीटर से आप जहां से रीडिंग ले रहे हैं वो आपका पॉइंटर पोजीशन होगा, ठीक है। आपके पास एम्पेयर मीटर है, this is let suppose ampere meter, zero one two three four five, one two three four five, ये आपके पास लेट सपोज टेन एम्पेयर और ये फाइव एम्पेयर, ये आपका एम्पेयर मीटर है, ये आपके पास एम्पेयर मीटर है, ठीक है। तो अगर आपने इसको एक सर्किट में लगाया हुआ है और इसका पॉइंटर यहां पर है तो यहां से आप रीडिंग लेंगे, इसको बेसिकली हम पॉइंटर पोजीशन कहते हैं, जहां से आप रीडिंग लेते हैं। तो अब आप थोड़ा सा इस डायग्राम को देखें, आप इसको देखें, क्या इस लाइन का जो एंड है ये एग्जैक्टली इस सेकंड डिवीजन पे है? नो, ये इस सेकंड और थर्ड के दरमियान है, सेकंड और थर्ड डिवीजन के दरमियान है, मतलब एग्जैक्टली आपके पास सेकंड डिवीजन पे नहीं है। तो मैं यहां पर कह सकता हूं, देखिए ये इस सेकंड और थर्ड डिवीजन के दरमियान है, दरमियान। तो दरमियान का मतलब क्या होता है? मिड पॉइंट। दरमियान का मतलब क्या होता है? Mid point. तो देखिए इस रूलर के किसी भी दो डिवीजन्स के दरमियान आपके पास जो डिस्टेंस होता है <clears throat> वो लीस्ट काउंट होता है, जो कि पॉइंट वन सेंटीमीटर होता है या one divide by ten centimetre या वन मिलीमीटर आपके पास होता है। तो आप लोग देखें आप इस बात को थोड़ा सा सुने, कोई भी डिवाइस हो तो दो डिविजन्स के दरमियान जो डिस्टेंस होता है वो लीस्ट काउंट के बराबर होता है। तो देखिए अगर आप इस लाइन के एंड को देखें, ये एग्जैक्टली इस सेकंड डिवीजन पे नहीं है, इन दो डिविजन्स के दरमियान, दरमियान, दरमियान मींस मिड पॉइंट, दरमियान मींस मिड पॉइंट, और दो डिविजन्स के दरमियान डिस्टेंस लीस्ट काउंट है, तो मिड मींस हाफ, पूरा लेंथ दो डिविजन्स के दरमियान उसको हाफ करें मिड, तो मिड आ जाएगा, तो हाफ ऑफ लीस्ट काउंट। ठीक है, सो अगर आप इस पॉइंटर पोजीशन के बेस पे लिख ले तो ये आपके पास half of a least count error, बस एक रूल बनाया गया है कि जो हम आम जिंदगी में कहते हैं ना कि इसका इन दो डिविजन्स के दरमियान होगा, तो दरमियान मिड, तो उसका मिड हाफ लीस्ट काउंट, दो डिविजन्स का हाफ तो हाफ लीस्ट काउंट। ठीक है, अच्छा आप यहां पर देखें, क्या ये पॉइंटर एग्जैक्टली 5 एम्पेयर पे है? नो, इस 5 और 6 के दरमियान कहीं पर है, दरमियान मिड हाफ लीस्ट काउंट, तो यहां पर भी आपके पास error हाफ लीस्ट काउंट। लेकिन अगर मैं आप लोगों से पूछ लूं क्या ये एंड स्टार्टिंग एंड क्या ये एग्जैक्टली 0 पे है? नो। ठीक है, तो हाफ लीस्ट काउंट error यहां पर, हाफ लीस्ट काउंट error यहां पर। और मैंने क्या कहा कि हम एरर्स को ऐड करते हैं, हम एरर्स को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, हम एरर्स को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, हम एरर्स को डिवाइड नहीं कर सकते, हम एरर्स को सिर्फ ऐड कर सकते हैं। क्यों ऐड करते हैं अगर आपके जहन में आ रहा है तो ये एक ही लाइन है ना, हाफ लीस्ट काउंट error इस एक एंड पे है, हाफ लीस्ट काउंट error इस दूसरे एंड पे है। जरूरी तो नहीं है कि ये भी एग्जैक्टली 0 पे है, 0 से आगे पीछे हो सकता है। तो आगे पीछे दो डिविजन्स के वही दरमियान वाली बात हम करते हैं, तो हाफ लीस्ट काउंट, तो हाफ लीस्ट काउंट error यहां पर है, हाफ लीस्ट काउंट error यहां पर है, तो टोटल error क्या होगा? Half least count plus half least count, और ये आपके पास बन जाएगा least count of a device. ये आपके पास least count of a device बन जाएगा। ठीक है, ये बात याद रखिए। तो इसलिए मैंने आपको कहा ना, देखिए अब मैं अगर इस हाफ लीस्ट काउंट और हाफ लीस्ट काउंट को सब्ट्रैक्ट करूं तो जीरो, और error कभी भी जीरो नहीं हो सकता। अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो वन ओवर फोर, तो error तो कम हुआ, error कम नहीं हो सकता। ठीक है, तो इसलिए हम एरर्स को हमेशा ऐड करते हैं। तो maximum possible error is equal to a least count of a device. ठीक है, रूलर का लीस्ट काउंट 0.1 सेंटीमीटर या 1 मिलीमीटर, वर्नियर कैलिपर का 0.01 सेंटीमीटर या 0.1 मिलीमीटर, और स्क्रू गेज का 0.001 सेंटीमीटर या 0.01 मिलीमीटर, मिलीमीटर लीस्ट काउंट है स्क्रू गेज का। ठीक है, तो maximum possible error is equal to Least count of a device. तो आप जो डिवाइस इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको बताया जाए कि मैं इस डिवाइस को इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो मेजर्ड वैल्यू में मैक्सिमम पॉसिबल error क्या होगा, तो least count of a device. मैं रूलर को इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक रॉड के लेंथ को मेजर कर रहा हूँ, the length of a rod is 20 centimetre, then what will be the maximum possible error in the length of a rod? तो लीस्ट काउंट ऑफ रूलर क्या है, 0.1 सेंटीमीटर। ठीक है, मैं एक, मैं इस मार्कर के लेंथ को मेजर कर रहा हूं by using a ruler and the length of this marker is 30 centimetre. So what is the maximum possible error in the length of this rod? तो आपके पास least count of a ruler 0.1 centimetre या 1 millimetre. If I using a vernier caliper to measure the diameter of a wire, where the diameter of a wire is 1.22 centimeter, then what will be the maximum possible error in the diameter of that wire? तो आपने वर्नियर कैलिपर इस्तेमाल किया तो maximum possible error the least count of a vernier caliper. ठीक है, ये बात याद रखें। तो ये आपके पास error, maximum possible error, least count of a device आपके पास होगा। और वो पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया कि हम सिंगल मेजर्ड वैल्यू में एरर्स को हमेशा ऐड करते हैं। अच्छा, अब यहां पर आपके पास टाइप्स ऑफ error है। नंबर फर्स्ट आपके पास पर्सनल error, ठीक है। सेकंड आपके पास जो है सिस्टमैटिक error, सिस्टमैटिक error, और थर्ड आपके पास जो है that is a random error. तीन किस्म के error हैं, पर्सनल error, सिस्टमैटिक error और आपके पास है रैंडम error. इसका कास आपके पास जो है वो ऑब्जर्वर है या एक्सपेरिमेंटर है। ऑब्जर्वर और एक्सपेरिमेंटर आपके पास इसका कास होता है। ठीक है, फॉर एग्जांपल पर्सनल error जो, जो एक्सपेरिमेंट कर रहा है, जो ऑब्जर्वेशन कर रहा है, उससे कोई error कास हो जाए, वो पर्सनल error में आता है। मिसाल क्या है, आप स्केल को सही रीड नहीं कर रहे, ये आपका error है। स्केल को आप सही तरीके से रीड नहीं कर रहे हैं, कोई नेचुरल इंपरफेक्शन हो। मैं मिसाल देता हूँ स्टूडेंट्स को कि आप किसी को कह दें कि visible spectrum of hydrogen atom को पढ़े और वो कलर ब्लाइंड है, तो वो नेचुरल इंपरफेक्शन में आता है। ठीक है, तो एक ऑब्जर्वर से जो error आ जाए वो पर्सनल error कहलाता है। और याद रखें, पर्सनल error को कंप्लीटली रिमूव किया जा सकता है अगर आप ऑब्जर्वर को वेल ट्रेंड करें। अगर आप ऑब्जर्वर को वेल ट्रेंड करें, ऑपरेटर्स को ऑपरेट करना उसको आ रहा है। अगर कोई बंदा डिवाइस ऑपरेट नहीं कर सकता तो वो गलती करेगा, वो पर्सनल error आपके पास आ जाएगा। ठीक है, सिस्टमेटिक error आपके पास जो है, इसका जो कास है error in device, error in device, device में आपके पास अगर error हो, ठीक है, या इंस्ट्रूमेंट में आपके पास error हो तो ये सिस्टमेटिक error में आता है, ठीक है। For example, for example poor scaling या कैलिब्रेशन, पुअर स्केलिंग और कैलिब्रेशन, ठीक है। सिस्टमेटिक error आपके पास है, this is a fixed और कांस्टेंट error, ये फिक्स्ड error होता है या कांस्टेंट error होता है, and we can completely remove it, we can completely remove it by comparing with standard device. आप अगर एक स्टैंडर्ड डिवाइस के साथ कंपेयर करें तो आप किसी भी डिवाइस से या किसी भी ऑपरेटर से error को निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम इसको कंप्लीटली रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। और कॉमन एग्जांपल इसका जो है, कॉमन एग्जांपल, ठीक है, पुअर स्केलिंग, और यहाँ पर आपके पास जीरो error, जीरो error भी इसका एक कॉमन मिसाल है systematic error. Zero error is also known as a systematic error, ठीक है। रैंडम error आपके पास जो है, इसका जो कास होता है, इसका जो कास होता है वो एनवायरमेंटल कंडीशंस होते हैं। एनवायरमेंटल कंडीशंस याद रखें, एनवायरमेंटल कंडीशन रैंडम error का कास है। और हम इसको रैंडम क्यों कहते हैं, ठीक है, not fixed, not fixed और कांस्टेंट error. याद रखिए इसको नाम ही रैंडम इसलिए दिया गया है क्योंकि ये फिक्स नहीं है, कांस्टेंट नहीं है। क्यों? एनवायरमेंटल कंडीशंस फिक्स अमाउंट में वेरी नहीं होते, रैंडमली वेरी होता है, तो इसलिए error भी आपके पास रैंडम ही आएगा। तो रैंडम और सिस्टमेटिक में फर्क आपके पास ये है कि ये फिक्स है, दिस इज फिक्स्ड और कांस्टेंट error, लेकिन ये आपके पास जो this is not fixed और कांस्टेंट error. और याद रखें रैंडम error आपके पास जो है it can not be removed, ये can not be removed completely, हम इसको कंप्लीटली रिमूव नहीं कर सकते। रैंडम error को कंप्लीटली रिमूव नहीं किया जा सकता। हाँ, इसको मिनिमाइज किया जा सकता है, इसको मिनिमाइज किया जा सकता है, ठीक है। और किस तरीके से मिनिमाइज किया जा सकता है? Random error, random error can be minimized, random error can be minimized by repeating experiment several times and taking its average. याद रखिए, आप जितना ज्यादा टाइम एक्सपेरिमेंट रिपीट करेंगे तो आपके पास रैंडम error कम से कम होगा। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं random error, this is inversely proportional to the number of observations. ठीक है, रैंडम error आपके पास जो है this is inversely proportional to the number of observations. आप अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस 10 टाइम कर रहे हैं तो रैंडम error आपके पास 10 टाइम डिक्रीज होगा। ठीक है, 10 टाइम आपके पास क्या होगा, डिक्रीज होगा। याद रखिए, रैंडम error को हम कभी भी रिमूव नहीं कर सकते, लेकिन इसको मिनिमाइज जरूर कर सकते हैं। और मिनिमाइज किस तरीके से कर सकते हैं, आप जितना ज्यादा टाइम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेंगे और उसका एवरेज निकालेंगे, आप उतने रैंडम error कम से कम कर सकते हैं। अगर आप नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट डबल कह रहे हैं तो random error will be half. अगर आप नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट 10 टाइम्स बढ़ा रहे हैं तो रैंडम error आपके पास 10 टाइम डिक्रीज हो जाएगा। तो रैंडम error आपके पास है, this is inversely proportional to the number of observations. ठीक है, तो ये बात आप लोग याद रखें। तो हम इसको खत्म नहीं कर सकते। क्यों खत्म नहीं कर सकते? क्योंकि एनवायरमेंटल कंडीशंस आप अपने कंट्रोल में नहीं रख सकते। एनवायरमेंटल कंडीशन हमारे कंट्रोल में नहीं है, ठीक है, और ना हम इसको फिक्स अमाउंट में चेंज कर सकते हैं, वेरिएबल अमाउंट में ये चेंज होगा, इसलिए तो error आपके पास रैंडम है। तो देखिए, मैंने, मैंने सिस्टमेटिक error में कहा था कि that is a fixed और कांस्टेंट error, ठीक है, लेकिन रैंडम error आपके पास है, this is not a fixed और कांस्टेंट error. क्यों? तो मैं आपको जीरो error में ये एक्सप्लेन कर लूंगा, ठीक है, और इसको भी याद रखें, मैं इस पे भी एमसीक्यू जो है लिख लूंगा। अगर मैं यहां पर एक एमसीक्यू चले लिख लो, experiment performed 5 times, experiment performed 5 times by using single device and error, average error भी कहा जा सकता है, and average error और error, error observed is x, error observed is x. If we repeat experiment 10 times, 10 times, मैं इस 10 टाइम्स के साथ यहां पर थोड़ा सा जगह छोड़ रहा हूं, ठीक है, आप मत छोड़े, आपके लिए दो एमसीक्यूज हो जाएंगे। 10 times, then एवरेज error या error will be dash. Experiment को मैंने 5 टाइम जो है रिपीट किया, एक्सपेरिमेंट परफॉर्म्ड 5 टाइम्स या repeated 5 times by using single device and error observed is x. If we repeat experiment 10 times then error will be dash. ठीक है, मैं यहां पर ऑप्शंस लिख लेता हूं। A option x, B option 2x, C option x divided by 2 और D option x divide by 3। अब देखिए थोड़ा सा, पहले हमने एक्सपेरिमेंट कितना टाइम परफॉर्म किया, 5 टाइम्स, और error आपके पास क्या था, x था। अगर आप एक्सपेरिमेंट को रिपीट करें 10 टाइम्स तो 10 5 का डबल है। ठीक है, 10 आपके पास ये 5 का डबल है, तो पहले आपने 5 टाइम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था, अभी आपने 10 टाइम्स डबल, तो अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन डबल हो गए तो error will be half, तो ये आपके पास आंसर होगा x डिवाइड बाय 2, ये इस रिलेशन के बेस पे। ठीक है, अच्छा अब मैंने यहां पर ये जगह क्यों छोड़ा है, अब देखिए मैं आपको एक बात बता रहा हूं, एमसीक्यूज को आपने पूरा पढ़ना होगा, क्योंकि एमसीक्यू में अगर एक वर्ड का इजाफा हो जाए, एक वर्ड का इजाफा हो जाए तो उसका आंसर चेंज हो जाता है। अब मैं इस एमसीक्यू का आंसर x बाई 2 है, मैं सिर्फ इसमें एक वर्ड ऐड कर जाता हूं, 10 टाइम्स मोर, मैंने सिर्फ एक वर्ड ऐड किया, तो अगर मोर मैंने ऐड किया तो क्वेश्चन x बाई 2 नहीं होगा। तो एमसीक्यू को पूरा पढ़ना है, एक वर्ड एमसीक्यू के आंसर को चेंज कर जाता है, तो थोड़ा सा आप लोगों ने एहतियात करना होगा। अब देखिए अब आंसर क्या होगा, तो देखिए पहले कितने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया था, 5 टाइम्स, अब 10 टाइम्स मोर, आपके पास 5 रुपए थे, 10 और आपको मिले तो कितने बन गए, 15, और 15 5 का 3 टाइम्स है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, आपके पास 5 रुपए थे, मैंने आपको 10 और दिए, आई गिव 10 रुपीज मोर। ठीक है, तो मोर का मतलब है कि मैंने आपको 10 और दिया, आपके पास 15 हो गए, तो पहले एक्सपेरिमेंट 5 टाइम्स, अब 10 टाइम्स मोर, तो 5 प्लस 10 15, तो इट मीन्स 15 5 का 3 टाइम है। अब आपके पास आंसर x डिवाइड बाय 3 होगा, x बाई 2 नहीं होगा। तो एक वर्ड के लगाने से एमसीक्यू, देखिए जो एमसीक्यूज हम करवा रहे हैं जरूरी नहीं कि वही आ जाए, आप कंसेप्ट सीखा करें, द इंपॉर्टेंट थिंग इज कंसेप्ट, फिर आपको इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। So this is the, uh, model MCQ. अच्छा, अब आपके पास है जीरो error. अब जीरो error आपके पास क्या है? Zero error when scale of a device is a not zero before operating a device, before operating a device, so फिर इसको हम जीरो error कहते हैं। Zero error when scale of a device is not zero before operating a device. अभी आप डिवाइस ऑपरेट नहीं कर रहे, ठीक है, लेकिन उसका स्केल जीरो नहीं है, उसका स्केल आपके पास है वो जीरो नहीं है, तो इसको हम कहते हैं जीरो error. क्या मतलब है? आपके पास लेट सपोज स्टॉप वॉच है, स्टॉप वॉच आप लाख कोशिश करें वो जीरो से शुरू नहीं हो रहा, वो पाँच सेकंड से शुरू हो रहा है, ठीक है, तो पाँच सेकंड से शुरू हो रहा है, इसमें जीरो error है। ये आपके पास एम्पेयर मीटर है, ये एम्पेयर मीटर है, let suppose this is ampere meter device जो कि करंट को मेजर कर रहा है। ये आपके पास zero, one, two, three, four, five ampere, ये आपके पास वन, टू, थ्री, फोर, ये आपके पास टेन एम्पेयर, ठीक है। अब अगर आपने इसको सर्किट में नहीं लगाया, मैं इसके साथ लिख लेता हूं not connected, not connected in circuit. अभी आपने इसको सर्किट में नहीं लगाया, लेकिन देखिए ये तो आपको बता रहे हैं कि सर इसमें एम्पेयर मीटर में से वन एम्पेयर करंट पास हो रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि इसका स्केल जीरो पे नहीं है, हम एम्पेयर मीटर को यूज नहीं करें, इसका स्केल जीरो पे नहीं है, तो इस किस्म के error को हम क्या कहते हैं? जीरो error हम इसको कहते हैं, ठीक है, ये बात याद रखिए। सो अगर किसी भी डिवाइस का स्केल जीरो ना हो, जीरो ना हो बिफोर ऑपरेटिंग इट, इसको हम जीरो error कहते हैं। तो जो मैंने सिस्टमेटिक error में लिखा था कि systematic error is a fixed error और कांस्टेंट error, तो इसका मतलब आपके पास क्या बनता है? इसका मतलब आपके पास ये बनता है कि अगर आप इस एम्पेयर मीटर को हजार दफा इस्तेमाल करें तो हर दफा ये आपको वन एम्पेयर error देगा, हर दफा ये आपको वन एम्पेयर error देगा, ठीक है, ये याद रखिए। आप इसको सौ दफा इस्तेमाल करें तो हर दफा ये आपको वन एम्पेयर error देगा, क्योंकि इसमें जीरो error वन एम्पेयर है। तो इसलिए मैंने सिस्टमेटिक error में लिखा था कि systematic error is a fixed और कांस्टेंट error. तो मैं देखिए एमसीक्यू बना सकता हूं, किस तरह बना सकता हूं? If I repeat experiment by using a single device ten times, मैं एक्सपेरिमेंट को टेन टाइम्स जो है रिपीट कर रहा हूं, ठीक है, and every time I get a fixed error और constant error, then the type of error will be dash. तो systematic error, type of error आपके पास सिस्टमेटिक error होगा।
ठीक है, मे बी आपको तीन चार मेजर्ड वैल्यूज गिवन हो विद error और आपसे पूछ लिया जाए कि इस डेटा से मुझे बताए the type of error will be dash, तो अगर आप देखें error फिक्स आ रहा है तो सिस्टमेटिक error, और अगर error फिक्स या कांस्टेंट नहीं आ रहा, सेम नहीं आ रहा, तो रैंडम error आपके पास होगा। तो ये जहन में बैठा, ठीक है। If I repeat experiment 10 times by using a single device and every time I get different error, then the type of error will be dash. अगर आप हर दफा डिफरेंट error हासिल करें, the type of error will be random error. Type of error आपके पास रैंडम error होगा, लेकिन अगर फिक्स error आ जाए तो सिस्टमेटिक error आपके पास होगा। ठीक है, अब जीरो error आपके पास दो किस्म के हैं, positive zero error, positive zero error. Positive zero error इसको मैं इस तरह डिफाइन करता हूं, if measured value m dot v measured value, if measured value is greater than the actual value, आप एक डिवाइस को इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके पास अगर मेजर्ड वैल्यू आ जाए एक्चुअल वैल्यू से ज्यादा, ठीक है, तो फिर आपके पास जो error होगा वो positive zero error, type of error systematic होगा, लेकिन error आपके पास पॉजिटिव जीरो error होगा। Type of error zero error systematic error ही है, ठीक है, लेकिन अगर आपके पास the type of error, if the measured value is greater than the actual value, then the type of error तो सिस्टमेटिक। अगर मैं लिख लूं then error तो पॉजिटिव जीरो error. अगर आप इस error को रिमूव करना चाहते हैं तो आप इस तरह निकालेंगे, actual value is equal to measured value minus positive zero error, M dot E measured value, P dot Z dot E positive zero error. तो अगर आप मेजर्ड वैल्यू से पॉजिटिव जीरो error को सब्ट्रैक्ट करें, ठीक है, तो आपके पास आ जाएगा एक्चुअल वैल्यू आपके पास आ जाएगा। तो पॉजिटिव जीरो error को अगर आप मेजर्ड वैल्यू से सब्ट्रैक्ट करें तो एक्चुअल वैल्यू आपके पास आ जाएगा। ठीक है, ये आपके पास है नेगेटिव जीरो error. अच्छा, ये पॉजिटिव जीरो error, ये देखें, अगर किसी को समझ नहीं आ रहा पॉजिटिव जीरो error तो आप इस डायग्राम को देखें। आप मुझे बताएं, अगर इस सर्किट में, अ, जिस, अगर मैं इसको एक सर्किट में लगा रहा हूं कि जिसमें एक्चुअल करंट 3 एम्पेयर हो, एक्चुअल करंट 3 एम्पेयर हो, ये मुझे क्या शो करेगा? तो अगर एक्चुअल करंट 3 एम्पेयर हो किसी सर्किट में और उस सर्किट में मैं इस एम्पियर मीटर को लगा लूं तो ये मुझे 4 एम्पेयर करंट देगा। तो 4 एम्पेयर मेजर्ड वैल्यू है, एक्चुअल करंट 3 एम्पेयर है, तो आपके पास error जो होगा वो पॉजिटिव जीरो error हो। तो आपके पास क्या होगा? पॉजिटिव जीरो error आपके पास होगा। ठीक है, अगर मैं इस एम्पियर मीटर को एक सर्किट में लगा रहा हूं, इस एम्पेयर मीटर को मैं एक सर्किट में लगा रहा हूं जिसमें एक्चुअल करंट 5 एम्पेयर है, ये मुझे क्या शो करेगा? 6 एम्पेयर। तो 6 एम्पेयर मेजर्ड वैल्यू है और वो 5 एम्पेयर से ज्यादा है, पॉजिटिव जीरो error, ठीक है। नेगेटिव जीरो error, अगर ये पॉइंटर 1 एम्पेयर पीछे हो, if the pointer is behind zero, negative zero error. If the pointer is, uh, if the pointer is on this side from zero, ठीक है, या फॉरवर्ड फ्रॉम जीरो, तो फिर आपके पास पॉजिटिव जीरो error होगा। तो नेगेटिव जीरो error, अगर ये 1 एम्पेयर है पीछे, तो मैं अगर इसको एक ऐसे सर्किट में लगा रहा हूं जिसमें एक्चुअल करंट 4 एम्पेयर है, ये मुझे 3 एम्पेयर शो करेगा, 3 एम्पेयर मेजर्ड वैल्यू। तो इफ मेजर्ड वैल्यू, अगर मेजर्ड वैल्यू एक्चुअल वैल्यू से लेस हो, तो फिर आपके पास error नेगेटिव जीरो error होगा, ठीक है। और अगर मैं एक्चुअल वैल्यू को मालूम कर रहा हूं तो मेजर्ड वैल्यू से आप, मेजर्ड वैल्यू के साथ आप नेगेटिव जीरो error को ऐड करें, आपके पास एक्चुअल वैल्यू आ जाए, आपके पास क्या आ जाएगा? एक्चुअल वैल्यू आ जाएगा। तो ये आपके पास नेगेटिव जीरो error, ठीक है। और जीरो error आपके पास सिस्टमेटिक error ही है, ठीक है। और यहां से आपने देख लिया कि ये फिक्स error है। तो टाइप्स ऑफ error में इस किस्म के एमसीक्यूज आपके पास आ सकते हैं। I repeat experiment 5 times, 6 times, every time I get a fixed or constant error, the type of error systematic, different error random. If I repeat experiment n times, then the error will be n time decreases. मतलब जितना नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट्स आप बढ़ा रहे हैं, आपके पास error उतना ही कम होगा, ठीक है। सो ये आपके पास टाइप्स ऑफ error में इंपॉर्टेंट चीजें आपके पास आ गए। अच्छा, अनसर्टेनिटी मैं आपके बुक के सीक्वेंस से नहीं जा रहा, मैं अपने सीक्वेंस से जा रहा हूँ। किस टॉपिक के बाद मैं क्या पढ़ा हूँ, ठीक है, तो वो मुझे पता है किस तरह मैं जाऊँ तो आपके लिए आसानी होगी, ठीक है। तो मैं अनसर्टेनिटी को जो है वो स्टार्ट कर रहा हूँ। अनसर्टेनिटी आपके पास जो है ये भी आपके पास है the range और estimate of error, range और एस्टिमेट ऑफ error, अंदाजतन error. देखिए अनसर्टेनिटी का मतलब क्या होता है? अनसर्टेनिटी भी error है, लेकिन नोन error नहीं है। नोन error एग्जैक्टली आप नहीं बता सकते कि इतना error होगा, इसीलिए इसको हम अनसर्टेनिटी कहते हैं, ठीक है। इसमें शक होता है, एग्जैक्टली ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, तो इसीलिए इसको नाम अनसर्टेनिटी दिया गया है। और याद रखिए अनसर्टेनिटी भी error है, लेकिन नोन error नहीं है। और मुझे किस तरह पता चलेगा कौन सा error है और कौन सा अनसर्टेनिटी है? तो बहुत आसान है। अगर आपके पास एक्चुअल वैल्यू है तो आपने जो वैल्यू मेजर की उसका डिफरेंस निकाल ले, वो error कहलाता है। लेकिन अगर आपके पास एक्चुअल वैल्यू नहीं है तो फिर आप एस्टिमेटेड अंदाज़तन error लेते हैं, और अंदाज़तन error ये अनसर्टेनिटी कहलाता है। अंदाज़तन error आपके पास जो है वो अनसर्टेनिटी कहलाता है। और इसकी मिसाल मैं स्टूडेंट्स को ये देता हूँ कि क्लास से आप बाहर है और आपको अंदर में नज़र नहीं आ रहा कि क्लास में सर इजहार इस टाइम किधर मौजूद है, तो कोई बताते यार मुझे तो इस तरह लग रहा है वो बोर्ड के साथ खड़ा है, एग्जैक्टली बात वो नहीं कर सकता कि किधर खड़ा है, ठीक है। तो इसलिए फिर आपके पास इन uncertainties को हम कहेंगे, ठीक है। और अगर एक बंदा आ जाए और वो मुझे देख ले और कह दे कि यार ये तो बोर्ड से नहीं है, दरमियान में खड़ा है, तो जो डिफरेंस था वो error था। तो error नोन वैल्यू होता है और अनसर्टेनिटी ये एस्टिमेटेड error होता है, अंदाज़तन error होता है, ठीक है। तो ये बात आप लोग याद रखें। So the range और एस्टिमेट ऑफ error. अगर एक्चुअल वैल्यू है तो फिर तो error आप एग्जैक्टली मालूम कर सकते हैं, अगर एक्चुअल वैल्यू नहीं है तो फिर आप एग्जैक्ट error मालूम नहीं कर सकते, तो इसलिए हम इसको फिर अनसर्टेनिटी कहते हैं। एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी, एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी याद रखें, इसको हम ये भी कहते हैं this is the maximum possible error, जो अभी कुछ देर पहले मैं डिस्कस कर चुका हूं। This is equal to plus minus least count of a device, plus minus least count. ये प्लस आपको किस चीज के बारे में बताता है? ये आपको maximum range of actual value, ये maximum range of actual value. ये माइनस आपके पास जो है ये आपको minimum range of actual value के बारे में बताता है, plus maximum range of actual value, maximum range of actual value, minimum range of actual value, plus minus. जिस तरह हम आम जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं ना कम व बेश, ठीक है, जिस तरह हम आम जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं कम व बेश, ठीक है, तो ये प्लस माइनस वही कम व बेश है, ठीक है। तो absolute uncertainty which is the maximum possible error is equal to plus minus least count. वही एग्जांपल जो मैंने पहले आपको बताया, रूलर था और रूलर से हमने एक लाइन के लेंथ को मेजर किया 1.2 सेंटीमीटर, ठीक है। मैं अगर यहां पर वही डायग्राम बना लूं, ठीक है, 0 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, ये आपके पास 1 सेंटीमीटर, 1 2 3 4 5 इस तरह जाते जाए, ठीक है। ये आपके पास एक लाइन है, ये आपके पास एक लाइन है और इसके लेंथ को मैंने रूलर से मेजर किया तो लेंथ आपके पास 1.3 सेंटीमीटर, लेकिन क्या इस लाइन का एग्जैक्ट लेंथ 1.3 सेंटीमीटर है? एग्जैक्ट नो। याद रखें, एग्जैक्ट ऑब्जर्वेशन आप नहीं कर सकते कि बस हाँ ये लेंथ है और ये एग्जैक्टली यही वैल्यू है। Exact measurement is not possible up to now, वो आइडियल मेजरमेंट होगा। और अगर आपसे कोई पूछे कि एग्जैक्ट मेजरमेंट कब पॉसिबल है, तो देखिए लीस्ट काउंट जितना कम होगा मैक्सिमम पॉसिबल error उतना ही कम होगा। अगर एक डिवाइस का लीस्ट काउंट जीरो हो तो एब्सोल्यूट, वो एग्जैक्ट मेजरमेंट कर सकता है, विच इज नॉट पॉसिबल। ठीक है, तो error फ्री मेजरमेंट पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो 1.3 सेंटीमीटर प्लस माइनस 0.1 सेंटीमीटर, क्योंकि मैंने रूलर को इस्तेमाल किया। तो देखिए अगर आप 1.3 के साथ 1 ऐड करें 1.4 सेंटीमीटर, ये आपके पास maximum range of actual value है। और अगर आप इसको सब्ट्रैक्ट करें 1.3 माइनस 1.1, 1.2 सेंटीमीटर, ये आपके पास minimum range of actual value है। अब इस लाइन का एक्चुअल लेंथ क्या है ये कोई नहीं बता सकता। हाँ, एक रेंज है 1.4 और 1.2 सेंटीमीटर के दरमियान एक्चुअल लेंथ है। एक्चुअल लेंथ क्या है ये कोई नहीं बता सकता आप लोगों को। ठीक है, तो ये बात याद रखिए। तो ये plus minus least count, maximum range plus minus minimum range. तो अगर आप मेजर्ड वैल्यू के साथ लीस्ट काउंट को ऐड करें वो आपको maximum range of actual value के बारे में बताता है। अगर आप लोग मेजर्ड वैल्यू से लीस्ट काउंट को सब्ट्रैक्ट करें वो आपको minimum range of actual value के बारे में बताएगा। ठीक है, तो ये बात याद रखिए। लेकिन यहां पर एक और चीज भी इसके साथ मैं लिख रहा हूं। ठीक है, ये आपके पास बात तब ठीक है, ठीक है, ये बात आपके पास तब ठीक है अगर आप डिवाइस को सिंगल टाइम यूज कर रहे हैं। ठीक है, मैं इसके साथ लिख रहा हूं डिवाइस यूज्ड सिंगल टाइम। अगर आप डिवाइस को सिंगल टाइम इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर ये ठीक है। और मैं यहां पर लिख लूंगा एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी या maximum possible error, this will be equal to plus minus n times of least count. मैं इसके साथ ये भी लिख लेता हूं maximum possible error, this is equal to plus minus n times of least count. मैं इसके साथ ब्रैकेट में लिख लेता हूं if device repeated n times.
If device is repeated n times, अगर आप डिवाइस, डिवाइस को एन टाइम्स रिपीट करें, ठीक है, to measure a single measured value, तो फिर आप अगर एक डिवाइस को दो टाइम रिपीट करें तो एन टू होगा, अगर आप एक डिवाइस को थ्री टाइम रिपीट करें तो एन थ्री होगा। लेकिन अगर आप डिवाइस को एक दफ़ा इस्तेमाल करें तो लीस्ट काउंट, आप उस लाइन के लेंथ को मेजर करने के लिए और रूलर को एक दफ़ा इस्तेमाल किया गया है, रूलर को एक दफ़ा इस्तेमाल किया गया है, तो इसलिए मैंने वहां पर पॉइंट वन लिखा है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए, अगर इस व्हाइट बोर्ड के लेंथ को मैं रूलर से मेजर कर रहा हूं, मैंने रूलर को एक दफ़ा इस्तेमाल किया, एक रूलर का एक एंड यहां पर रख लिया, दूसरा एंड यहां पर रख लिया, एक बड़ा रूलर था, तो पॉइंट वन सेंटीमीटर इसके लेंथ में अनसर्टेनिटी होगा। अगर मेरे पास एक छोटा सा रूलर है, छोटा सा रूलर, उसका एक एंड मैंने यहां पर रख लिया, दूसरा एंड यहां पर, ये मैंने मेजर किया, फिर रूलर को उठाकर यहां पर एक एंड, दूसरा एंड यहां पर, तो मैंने रूलर को दो दफा इस्तेमाल किया, तो फिर इस व्हाइट बोर्ड के लेंथ में अनसर्टेनिटी क्या होगा, two times of least count, two times of least count, point two centimetre आपके पास। अगर मेरे पास इससे भी छोटा रूलर है, वन टू थ्री, तीन दफा मैंने रिपीट किया, तो three multiply by point one centimetre, ठीक है। तो आप जितना टाइम डिवाइस को रिपीट करें उस नंबर को आप लीस्ट काउंट के साथ मल्टीप्लाई करें, आपके पास आ जाएगा the uncertainty in a measured value, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि आप दीवार के लेंथ को मेजर करें, आपके पास छोटा रूलर है, आपने रूलर को दस दफ़ा, एक दो तीन चार पाँच दफ़ा लेंथ, जिस तरह यहाँ पर रूलर मैंने रख लिया एक, फिर उठाकर दूसरी दफ़ा, फिर तीसरी दफ़ा, फिर चौथी दफ़ा, फिर पांचवी दफ़ा। रूलर छोटा है तो मैंने पांच दफ़ा रूलर को इस्तेमाल किया इस व्हाइट बोर्ड की लेंथ को मेजर करने के लिए, तो five multiply by least count of a device, ठीक है। तो आपके पास error जो होगा या मैक्सिमम पॉसिबल error जो होगा या एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी जो होगा, तो जितना टाइम आप रूलर को इस्तेमाल कर रहे हैं उसको मल्टीप्लाई करें with the least count of a device. अगर मैं लिख लूं ruler is repeated ten times to measure length of rod which is, yeah, that is, that is length of rod is equal to one eighty point six two centimeter.
180.62 centimeter. Ruler is repeated 10 times to measure length of a rod that is, uh, <clears throat> 180 नहीं मैं 1080.62 सेंटीमीटर लिख लेता हूँ। 1080.62 सेंटीमीटर उस रॉड का लेंथ है। Then absolute uncertainty, absolute uncertainty in length of rod will be dash. ठीक है, आपके पास एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी क्या होगा या मैक्सिमम पॉसिबल error क्या होगा? A option 0.1 centimetre, B option 1 centimetre, C option 1 millimetre और डी ऑप्शन आपके पास जो है 10 सेंटीमीटर। ठीक है, आप ये देखिए कितना टाइम आपने रूलर को रिपीट किया, 10 टाइम्स, तो एन आपके पास क्या होगा 10। लीस्ट काउंट कितना है 0.1 सेंटीमीटर, ये आपके पास 1 सेंटीमीटर बन जाए। So 1 centimetre is the absolute uncertainty or the maximum possible error in the length of a rod. ठीक है, in the length of a rod. ठीक है, अब यहां पर मैं लिख सकता हूं device used to measure length of rod, that is L is equal to 100.2meter. Device used to measure length of rod, that is 100.2 meter plus minus 0.5 meter. Device used to measure length of rod, that is L is equal to 100.2 meter plus minus 0.5 meter. If least count, if least count of device is 0.1 meter, if least count of device is a 0.1 meter, then how much, then how much device repeated to measure length of rod?
Length of rod, ठीक है, A option 1, B option how much times, इसके साथ टाइम्स लिख लें, how much times device repeated to measure length of rod, 1, 5, 10, और डी ऑप्शन आपके पास जो है, uh, दैट इज 4, ठीक है, ये आपके पास ऑप्शन। तो देखिए लीस्ट काउंट आपके पास कितने, लीस्ट काउंट 0.1 मीटर है, ठीक है, और अगर आप देखें तो एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी कितना दिया गया है, 0.5, तो 0.1 के साथ में कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करूं कि 0.5 आ जाए, तो 5। It means a device is repeated 5 times, device को 5 टाइम्स रिपीट किया गया। ये देखिए रूलर है, तो रूलर को देखिए मैंने एक दफा इस्तेमाल किया, ये एक दफा, ठीक है, फिर मैंने इसको उठाकर ये 2 दफा, फिर ये 3 दफा, फिर ये 4 दफा, तो मैंने लेंथ को मेजर करने के लिए रूलर को 4 टाइम यूज किया। तो देखिए लीस्ट काउंट इसमें, इसमें भी लीस्ट काउंट जितना error होगा, लीस्ट काउंट फिर, लीस्ट काउंट फिर, लीस्ट काउंट फिर, तो लीस्ट काउंट को 4 दफा ऐड करें तो 4 times of least count, 4 times of least count, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहां पर n times of least count लिखा था, ठीक है। तो ये आपके पास है एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी। अगर आप डिवाइस को n टाइम्स रिपीट कर रहे हैं तो फिर आप n नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे विद लीस्ट काउंट, ठीक है। अब यहां पर आपके पास जो है फ्रैक्शनल, ठीक है, फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी या फ्रैक्शनल को हम रिलेटिव अनसर्टेनिटी भी कहते हैं। फ्रैक्शनल और रिलेटिव अनसर्टेनिटी भी इसको हम कहते हैं, ठीक है। So the ratio of uncertainty and measured value, अगर आप अनसर्टेनिटी और मेजर्ड वैल्यू का रेशियो निकाल लें, ये आपको रिलेटिव या फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी देगा, ठीक है। फार्मूले के मुताबिक से uncertainty divide by measured value, uncertainty divide by measured value, इसको हम फ्रैक्शनल या रिलेटिव अनसर्टेनिटी कहते हैं, ठीक है। अगर मैं लूं, लेट सपोज आपके पास लेंथ है 40.0 सेंटीमीटर प्लस माइनस 0.1 सेंटीमीटर, तो इसमें आपके पास रिलेटिव अनसर्टेनिटी जो है या फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी 0.1 डिवाइड बाय 40 सेंटीमीटर, ये आपके पास 1 डिवाइड बाय 40 सेंटीमीटर। तो अगर आप अनसर्टेनिटी को मेजर्ड वैल्यू पे डिवाइड करें तो ये फ्रैक्शनल या रिलेटिव अनसर्टेनिटी कहलाता है, ठीक है। परसेंटेज अनसर्टेनिटी आपके पास क्या होगा, <coughs> Percentage uncertainty, <coughs> uncertainty divide by measured value multiply by 100 divide by 100। अगर आप फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी के साथ 100 को मल्टीप्लाई भी करें और डिवाइड भी करें तो ये आपको परसेंटेज अनसर्टेनिटी देगा। ये आपको क्या देगा? परसेंटेज अनसर्टेनिटी आपको देगा। ठीक है, तो ये आपके पास, इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूं, percentage uncertainty is equal to uncertainty divide by measured value multiply by 100%, multiply by 100%। ठीक है, और इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूं कि परसेंटेज का मतलब ये होता है कि अगर आप लोग किसी मेजर्ड वैल्यू को 100 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें, 100 इक्वल पार्ट्स में, तो एक पार्ट में अनसर्टेनिटी परसेंटेज अनसर्टेनिटी कहलाता है। परसेंटेज अनसर्टेनिटी का मतलब ये होता है कि अगर आप मेजर्ड वैल्यू को 100 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें तो एक पार्ट में अनसर्टेनिटी फ्रैक्शनल या रिलेटिव अनसर्टेनिटी कहलाता है। तो ये आपके पास इंपॉर्टेंट डिस्कशन थर्ड लेक्चर में इंशाल्लाह असेसमेंट ऑफ अनसर्टेनिटी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज के लिए, assessment of uncertainty, addition rule, ठीक है, product and division rule, power rule, uncertainty in mean value, uncertainty in timing experiment, precision और एक्यूरेसी, इसको मैं इंशाल्लाह 1st year में पढ़ाऊंगा। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह। ठीक है, तो आप इसको एक नज़र पढ़ें। Thank you so much.